नमस्कार मैं मनीशा आप सभी का स्भागत करती हूं हमारे शो में जिसका नाम है solution दोस्तों आजकोल जहाँ पर देखो महाँ पर सिफ problems ही problems हैं लेकिन एक problem के अनेको solutions भी तो है लेकिन कौन सा सलूशन आपके लिए सबसे ज्यादा इफेक्टिव और कारगर है ये जानना भी बहुत ज़रूरी है इसलिए आप सभी के लिए हमारा ये शो सलूशन दर्शको हमारे शो मेदी एक्सीरिंगली पॉपिलर निर्मला सेवानी जी करेंगी आपकी सभी समस्याओं का समाधार निर्मला जी सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका नमश्कार दर्शको व्यक्ति अपना जीवन सुख और शान्ती से बिताने के लिए कुछ भी कदम उठाने के लिए तयार रहता है वास्तु शास्त्र भी एक ऐसे ही चवतकार का नाम है जिसे अपनाने के बाद व्यक्ति अपने जीवन में ततकाल परिवर्तन देखता है आर्किटेक्ट्स वास्तु शास्त्र के नियम अनुसार नक्षय मनाने का दावा कर रहे हैं आज हर किताब अपनी बात कहती है और हर पुस्तक में एक ही विशय को ले करके कई तरह के फैट्स अलग-अलग धंग से दिखाये जाते हैं लेकिन सचाई क्या है एक आम व्यक्ति के लिए समझना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो गया है कि आखे वास्तो शास्त्र है क्या तो आज और कल हम जानेंगे कि कोशिश करेंगे कि आखे वास्तो शास्त्र हमारे जीवन को किस तरह से प्रभावित करता है दर्शकों आपके मन में भी वास्तो शास्त्र को लेकर के कोई भी सवाल है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारा नमबर लगातार टीवी स्क्रीन पर आप सभी के लिए फ्लैश हो रहा है इसके अलावा भी अगर आपके मैंन में कोई उल्जन है, कोई प्रॉब्लम है, तो सलूशन देने के लिए निर्मला सेवानी जी हमारे साथ मौजूद है निर्मला जी जैसा कि हमेशा से होता है, कॉलर्स भी हमारे साथ जुड़ेंगे लेकिन वास्तु शास्त्र की हम बात करें वास्तु स्तिति क्या है? वास्तु शास्त्र क्या है? वस्तु माने जो इस कायनात में, इस ब्रह्मान में विद्यमान है क्या विद्यमान है? पांच तत्व अगनी, वायू, जल, पृत्वी और आकाश्र जो की शब्द है और अनर्जी उर्जा जो कि चलायमान है जिस चीज की इस्तति विद्यमान है वो वस्तु इस्तति है तो पांच तत्वों से हमारा शरीर बना और अनर्जी से ऐसे ही पांच तत्व से ये कायना स्रस्थी और अनर्जी से स्रस्थी बनी तो ये उसको वस्तु इस्तति कहते हैं त ताकि आप जिस इस्थान पर आप रह रहे हैं, वह वस्तुस्तति आपके शरीर की कॉंपोनेंट से मैच करती हो, उसको वस्तु कहीं है, उस चीज की इस्तति का अध्यन वस्तु है, कि इसमें हवा, रोशनी, पानी, अगनी और प्रत्वी, ग्रीनरी, बराबर मात्रा में हो, त कि आप तन, मन, धन, दिमाक, आत्मा से पूनत, स्वस्त जीवन जी सकते हैं, जैसे हम किसी वे विद्या के बार में बात करते हैं, आप जाएर सी बात है माम की बैलेंस का होना बहुत जरूरी है, तो किस तख से वस्तु सास्त्र काम करता है, और कितना इफेक्टिव ये रहत तो हम कहना चाहेंगे कि ऐसा नहीं होता प्रत्वी पे जितना भी चीज विद्यमान है वो प्रोपोर्शन और कॉंबिनेशन से एक दुस्रे को सुट करती है तो वास्तु जो है अकॉर्डिंग टू एस्टर कॉंबिनेशन काम करती है जैसे उधारनात अगर कोई व्यक्ति या तो वस्तु इस्तति का मालिक होगा उसके शरीर में वाटर की प्रोपोर्शन जादे होने से उसको कफ कोई रहेगा तो बलिक उसको सौथ एंट्रन सुट करेगा जो की गरम होता है तो कुछ भी पहली बातों जिशाय व्यर्थ नहीं है जो आठ दिशाय सबको दो दिशाय गउंट एक वास्तू शास्त्री तो शास्त्री करते हैं आर्कीटिक की बात अलग है वह तो उसके साथ में सूस्धेयर को करना ही चाहिं है उसको वह जूतिश का जैसे कि हमारे जैपुर के महराजा सवाई जैसे उते वो जोतिश मरमागी अभी थे और वस्तुस्तिती भी जानते तो जो जैपुर पूरा वस्तुस्तिती से बना हुआ है लिए कि इतना सुन्दर बना हुआ है कि छोपड़े एक साथ कटेंगी सड़के कई गली में आप साथ से उसकी वाटर साइन या जो भी उसका संशाइन उससाब से वो होना जाहिए जरूरी है कि उनको जो सूट करें वो घर में रहने वाले हर सब को भी वो सूट करें हां कि देखे कई बाली क्योंकि सिमेट्रिकल होरोस्कोप होती है यह तो आप जब उस विदा में जाएं हम जैपूर से हमारे साथ संजीव जूड़ चुके हैं सवाल पूछना चाहते हैं सलूशन चाहते हैं संजीव जी बहुत-बहुत स्पागत है आपका पूछिए अपना सवाल जो मोटा मोटी ध्यान रखना है कि गर में रोशन ही बहुत आती हो खिड़क्या और दरवाजे एक दूसरे को क्रॉस करते हों उससे क्या होगा कि दो तत्वा आपके एक एक दम तो प्रभंद रहेंगे एयर भी और आकाश भी शब्द तत्वी है ना और उसमें पानी का पूरा प्रभंद होना चाहिए और अगर आपकी इशान कॉन में होने चाहिए कि इस साउथ इस्ट में आपकी रसोई होनी चाहिए बस इतना सा ध्यान रखिए और आपका जो कमरा ह है वो नौर्थ बेस्ट होना चाहिए जो घर का मालिक है बस बाकी ठीक है और आगे थोड़े पॉधे थोड़ा सा कच्छा होना चाहिए और अगर नहीं ऐसा ले पाते प्लॉट तो उसमें गमले रखिए क्योंकि प्रत्वी तत्वका होना बहुत जरूरी है किसी भी घर में सवादे होंगे तो पेढ पते हीलेगे तो उत्री पूर्वी हावाई आपकी तरफ चलेंगे और अप खोश होंगे और नौर्थ को आप नीचा रख के घर में घर का केंटरेंस बले कहीं से बीो लेकिन नौर्थ नीचा ओना चाहिए और वहा थोड़ी घृनरी होने चाहिए जी नर्मदा जी एक और कॉलर लेंगे यहां पर अज मेर से हमारी दर्शक नर्मदा जी हमारे साथ जुड़ चुकी है सवाल पूछेंगे नर्मदा जी स्वागत है पूछे अपना सवाल मैं महीपूचना जाहरी हूँ कि मेरा जो घर है उसमें पूरव और उतर की दर्फ का जो कोना है उसमें मेरे बाथ्रूम और सीडिया है तो मैंने बना बना इए मकान खरीदा था लेकिन उसके कारण और मेरे घर में कुछ प्रावल्म्स हैं हमेशे ही बिमारी हैं बच्चों में बच्चों के पास पैफन वेक्ता है, बहुत परिशानित है, आर्थी कूप से भी हम लोग का सी कम्जोर हैं, तो उसका क्या उपाय करूमें, कि वो ठीक हो जाए? युरी ञ चाहिए तो आपखने हैं, शीभी करते हैं तो आर्ट इस दोगी करे को अपने घर में अपने घरये क्रीपता लगाकर अ और आपको लगता है कि मेरे घर में कच्छा नहीं है तो उनके बोंसाइज लगा दीजिए उससे वो ठीक हो जाएगा और वास्तु इस्तती की वज़े से हम आर्थिक गरीब हैं ऐसा नहीं होता वास्तु आपके जीवन में 15 या 20 परसंट इदर उदर परक रखता है आपके जादा डिपेंडेंट हो जाना ठीक नहीं है जैसा कि हमारे कॉलर कह रहे हैं कि उनके भाग्या में परिवर्तन हो गया वास्तु स्थिति को लेकर के लिए क्या हमारे भाग्या को प्रभावित करता है यह प्रभावित तो करता है देखिए कोई भी ज्यान जो होता है वो हमा में जब कि पूरी प्रत्वी की वास्तु आप खुद विगाड के बैढ गए हैं तो ये तो समझने की बात है कि आपने पूरी प्रत्वी जिस पे आप रह रहे उसमें से तो पेड़ पौदे काट दिये बड़े-बड़े कॉंक्रीट के आपने जंगल खड़े कर दिये और बड़ा विशय है डिसकेशन का और समझ का कि किस तरीके से हम चले किस जैसे मा लिजे किसी इनसान के पत्री में जो ग्रह दशा चल रही है वही नेगेटिव चल रही है और वह बहुत अच्छे वास्तु में रह रहा है तो भी वह नुकसान काएगा अपने अपने जो करम कर क्या है उसके साफ जो भागया बना उसके साफ से तो जीएगा ना अच्छी ठीक वास्तु होगी तो उसमें 15 या 20 परसंट इदर या उदर परक रखेगी तो बहुत ज्यादा वास्तु पर डिपनेंट हो जाना ठीक नहीं है आपका जो व्यक्तित होता है वह 50 परसंट साथना है यह सब काम करते हैं आपके कर्म जी निर्मेश यसे क्या आप कह रहे हैं कि 5000 साल पुरानी यह पूरी विद्या है जाहिर सी बात है कि उसमें बदलाव भी आया होगा तो किस हिसाब से अगर हम कहें कि आज की विद्या जिस तरह से आज वास्तु शास्त्र को फॉलो है नम बीच में आपका ब्रहमिस्तान होता था और सारी जो चारों और कमरे होते थे ठीक है रॉष्णी पूरी होती थी घड़ियां होती थी दर्वाजे होते थे एक दुस्रे को क्रॉस करते बहुत सुन्दर दंग से वास्तु बनाते थे हम इंजियन लोग तो और घर के एक हमने देखा है कि आज कर के जो सिविल एंजिनेर्स होते हैं आर्किटेक्स होते हैं उनको सिखाया जाते है कि एक छोटी से चोटी जगह जो है वो का मारी ची ऑप्टिमम यूटलाइजेशन और स्पेज इसका हम कहते है तो आज के संदर में अगर हम वास्तु सिती को अपला प्रुथवी यह वैलेंस उसको कहेंगे विद्यमान है जो तत्व उसको इस तरीके से लगाईए कि आपको हैंडी लगे तो अगर आपने कहा कि आज कल चोटी सी जगह है तो इसको मैक्सिमम हम यूटलाइज करें हां करिये लेकिन क्लटर एकटा मत करिये उस तरीके से करिये जिसे आज को हम देखते हैं मालीजे मुझे जो है मेरा घर में एंटरन से साउत है और एकदम सामने नौर्थ पढ़ता है तो मैं वहां तो वाश्मे से नहीं लगा सकती ना तो जहां सूट करता है वहां लगा लीजे ऐसा कुछ नहीं कि इसी दिशा में होना चाहिए उसी द तो एक तर इसे जो भी हमारे घर का जो भी डाइग्रम या जो भी प्लॉट का वो पूरा डिजाइन हो उसमें बस कमफर्ट और प्रोस्पेरिटी आनी चाहिए हवादार हम जिसे कहते हैं कि बनाने चाहिए काफी अगर हम स्पेस वगरा फरनिचर वगरा भी बढ़ते हो उस तरीके से ही इस्तामाल करें जितना ज़रुवत है निल में जैसा कि अभी हमार पास स्कॉलर भी आया थे संजीव जी कह रहे थे कि वो तो घर बनाने वाले लेकिन कईयों का घर पहले से बनाओ रहता है और वो वस्तु स्थिती के लिए तो तोड़ फूर भी करने में विश् हैं और आप कह रहें कि मैं ऊपर वाला माला ठीक करूगा कैसे करेंगे आप तो खुरी जमीन के नीचे हैं आपने ले-लदाक से लेकर के कोचीन तक पूरे सड़कों को खोथ के रख दिया ठीक है आप मुझे बदा ये कैसे जस्टिफाय करेंगे और बिल्कुल उसी आप कहत लिवर भी निकाल दिया सब निकाल दिया और उसको फिर सिया भी नहीं और उस पर आप अपने घर अच्छी बनाने की बात करते हैं पहले देश को ठीक बनाइए के बल बिल्दिंगे मनाने से क्या होगा पेड काट दिये जो आपके जीवन दाई थे अगर आप कुछ अपने बेसिक तत्व का इंबैलन्स होता है अगनी माद होता है तो भूकम पाता है पानी का जो जो जिसाफ ठीक साइकल पर काम निकारता है तो बाढ आती है तो प्रत्री को फेले ठीक करिए भई फिर घर को ठीक करिए तो घर में कोई बहुत तोड़फोर करने से क्या कर लेंगे जी दर्शकों याँ वक्तों के एक छोड़े से ब्रेक का जल लोटेंगे आप कहीं में जाएगा वास्तु शास्त्र के इस चर्चा को जारी रखेंगे